भारत विविधताओं का देश है और भाषाओं की बात करें तो भारत का संविधान 22 भाषाओं को मान्यता देता है, परंतु शिक्षा अधिकतर अंग्रेजी में दी जा रही है। आज हम बात करेंगे AICTE के Member Secretary श्री राजीव कुमार से और जानेंगे कि समता, सांस्कृतिक संरक्षण और बेहतर परिणामों के लिए भारतीय भाषाओं में शिक्षा प्रदान करना कैसे महत्वपूर्ण हो सकता है। सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज हमें ज्वाइन करने के लिए।
Thank you thank you very much.
Sir, तो हम ये जानना चाहेंगे कि क्या शिक्षा हम सभी वर्गों तक पहुंचा पा रहे हैं, इस स्थिति को देखते हुए कि जो भाषा का इस्तेमाल हो रहा है वो मुख्यतः अंग्रेजी का हो रहा है और कुछ एक और चुनिंदा भाषाओं का हो रहा है, तो क्या सभी वर्गों तक पहुंच पा रही है शिक्षा?
विकास जी, आपने एक बहुत बड़ा, बड़ा प्रश्न उठाया। ये सही है कि अगर हम शिक्षा की बात करें और शिक्षा में अगर तकनीकी शिक्षा की बात करें तो हमारे दिमाग में, हमारे जहन में हमेशा अंग्रेजी भाषा ही एक आती है। इस चीज़ को हमने समझा, इसको प्रयास किए कि इस शिक्षा को हम कैसे तकनीकी शिक्षा को भारतीय भाषाओं में प्रदान कर सकते हैं। इसके लिए 2018 में हमने कदम उठाए और एक निर्णय लिया अपनी एग्जीक्यूटिव कमेटी के माध्यम से कि तकनीकी शिक्षा सभी भारतीय भाषाओं में प्रदान की जाए। इसके लिए हमने संस्थानों में विशेष सेक्शंस, अतिरिक्त सीट्स हमने उनको दी। शुरू में हमने 12 भारतीय भाषाओं से ये कार्य स्टार्ट किया और देश के बहुत से संस्थानों ने इन 12 भारतीय भाषाओं में अलग से कोर्सेज सेक्शन बनाकर तकनीकी शिक्षा देना प्रारंभ किया और ये कार्य लगातार 2018 से चलता आ रहा है। संस्थानों ने, छात्रों ने इसमें रुझान दिखाया और इसका प्रयास अभी जारी है और इसमें कुछ परेशानियां भी आई, वो परेशानियां मैं आपसे शेयर करूंगा कि किस टाइप की परेशानियां थी। वो परेशानियों को भी हमने दूर किया और ये प्रयास बहुत तेज़ी से भारत सरकार का तकनीकी शिक्षा को भारतीय भाषाओं में प्रदान करने का सुचारू रूप से जारी है।
तो सर, आपको लगता है कि मातृभाषा में शिक्षा देने से शैक्षिक परिणाम भी बेहतर हो सकते हैं? क्या ये संभव है?
देखिए विकास जी, अगर आप देखेंगे हमारे अधिकतर छात्र ग्रामीण परिवेश से आते हैं और अगर ग्रामीण परिवेश में देखें तो उनकी प्राथमिक शिक्षा, उनकी सेकेंडरी एजुकेशन सभी मातृभाषा में हुई होती है और जब वो मातृभाषा में, वो मातृभाषा में उनके परिणाम, उनका आउटकम बहुत अच्छा रहता है। लेकिन जैसे ही वो हायर एजुकेशन में और हायर एजुकेशन से तकनीकी शिक्षा में आते हैं तो ये देखा गया है कि जो ये छात्र हैं ये दुविधा में पड़ जाते हैं। ये इंग्लिश लैंग्वेज को लेकर मोटी मोटी किताबों को देखकर, क्लास में जिस तरीके से इंग्लिश में पढ़ाया जाता है उसको देखकर इनके मन में कभी कभी ये आ जाता है कि शायद ये तकनीकी शिक्षा पूरी नहीं कर पाएंगे। इस चीज़ को देखते हुए इस टाइप के छात्रों को तकनीकी शिक्षा अगर उनकी भारतीय उन्हीं उन्हीं की भाषा में अगर प्रदान करने का एक प्रबंध हो जाए तो डेफिनेटली इसका परिणामों पर भी अच्छा प्रभाव पड़ेगा।
जी, मैं उसी पे आने वाला था कि यदि मातृभाषा में तकनीकी शिक्षा मिलना शुरू हो किसी छात्र को, तो क्या आपको लगता है कि इसकी स्वीकार्यता भी बेहतर हो जाएगी?
बिल्कुल बिल्कुल स्वीकार्यता अभी भी है। और अगर बच्चे को हम पहले या दूसरे साल में एक अपने माहौल में ढलने का मौका दे दें, उसी के माहौल में जिस तरीके से बच्चा आया है, जिस तरीके से प्राथमिक और सेकेंडरी एजुकेशन की पढ़ाई लेकर आया है, उसी को वो एक माहौल देने का एक अगर कोशिश करें तो उसका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है और कॉन्फिडेंस बढ़ने से एम्प्लॉयबिलिटी पर भी फ़र्क पड़ता है। तो ये एक इसके सब परिणाम आते हैं।
एक जो और बड़ी समस्या है हमारे यहाँ की रोट लर्निंग जिसे कहते हैं, रट के पढ़ने वाली जो एक पद्धति अपनाते हैं हमारे छात्र, उसका बहुत चलन है। तो तकनीकी शिक्षा यदि मातृभाषा में मिलने लगे तो आपको क्या लगता है कि जो रोट लर्निंग का जो पद्धति है, जो you know एक तरीका है पढ़ने का, उस पर कुछ you know बदलाव आएगा, लोग आत्मसात ज़्यादा अच्छे से कर पाएंगे, शिक्षा को ग्रहण अच्छे से कर पाएंगे, रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी उन्हें?
नहीं, बिल्कुल सही है। देखिए, अगर आपने एक कहावत सुनी हो कि आदमी जो है, जो सपने हैं वो अपनी भाषा में देखता है। बच्चे भी सपने जो है भाषा में देखते हैं, अपनी मातृभाषा में देखे जाते हैं। कभी भी सपने आपने किसी बच्चे को या परिवार में नहीं सुना होगा कि वो इंग्लिश में देख रहा है, अंग्रेजी में देख रहा है। तो अगर उसी चीज़ को जो बच्चा सोचता है, जिस चीज़ की वो सपने देखता है, उन्हीं चीज़ को साकार करने के लिए अगर उसको शिक्षा उसी की भाषा में मिले तो रिजल्ट्स का आप अपेक्षा कर सकते हैं कि किस तरीके के रिजल्ट होंगे। डेफिनेटली बच्चा चाहे नवाचार का क्षेत्र हो, चाहे शोध का क्षेत्र हो, अगर उसको एक माहौल मिलेगा अपनी भाषा में आगे बढ़ने का, तो डेफिनेटली वो कुछ अच्छा करके दिखाएगा।
जी, तो सर इसको अगर हम आगे बढ़ाएं तो चुनौतियां किस तरह की आ सकती हैं उसमें? जैसे कि एक मानसिकता है हमारे यहाँ कि अंग्रेज़ी को एक सुपीरियर लैंग्वेज के तौर पे हम मान चुके हैं, तो उस चुनौती से कैसे हम पार पा सकते हैं?
देखिए, चुनौतियां इसमें थी और सबसे बड़ी चुनौती जो थी, जो कोर्स मटेरियल था, किताबें थी, शिक्षकों का ट्रेनिंग थी, ये हमारे पास बिल्कुल नहीं थी मातृभाषा में, जहाँ तक तकनीकी शिक्षा की बात करें। और तकनीकी शिक्षा में मातृभाषा में पुस्तकें उपलब्ध कराना ये हमारा इमीडिएट चैलेंज था और इसमें हमने बहुत काम किया, AICTE ने बहुत काम किया और हमने कोशिश की और हमने एक निर्णय लिया कि हम सारी मातृभाषाओं में, 22 मातृभाषाओं में सारी तकनीकी पुस्तकें लिखेंगे, ओरिजिनल लिखेंगे। और वो पुस्तकें जो लिखने का हमने एक प्रयास किया और जो हमने लिखी, वो पुस्तकें भी अपने आप में एक विशेष तरह की पुस्तकें थी, आउटकम बेस्ड था, आउटकम बेस्ड पुस्तकें थी, जिसमें एक्सपेरिमेंट भी निहित थे। अगर बच्चा उस सब्जेक्ट के बारे में और जानना चाहता है तो उसमें क्यूआर कोड भी था कि हर टॉपिक्स के साथ हमने क्यूआर कोड देने की कोशिश की है। उस क्यूआर कोड से बच्चा उस विषय में और ज्ञान प्राप्त कर सकता था, वो वेबसाइट्स पे, डिफरेंट वेबसाइट्स पे ले जाकर। तो ये एक तरह का अपने आप में अनूठा प्रयास था। इन किताबों को ओरिजिनली हमने देश के प्रमुख संस्थानों के लेखकों से लिखवाया, जिसमें I I Ts, N I Ts, central university शामिल हैं, और उनको लिखाकर हमने उनको ट्रांसलेट किया। ट्रांसलेट करने के लिए हमने टेक्नोलॉजी का यूज़ किया। टेक्नोलॉजी से आपका हंड्रेड परसेंट ट्रांसलेशन शुद्ध नहीं होता है। उसके लिए हमने जो देश की तकनीकी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनका सहारा लिया। हर प्रदेश में एक तकनीकी विश्वविद्यालय है, तो वहाँ पर हमने उनका सहारा लिया। उनसे हमने कहा कि आप इसको ट्रांसलेट कीजिए। जो टेक्नोलॉजी को यूज़ करके ट्रांसलेशन हुआ वो उनको प्रदान कराया। उसके बाद उनसे उसकी वेटिंग कराई, उसमें उसमें करेक्शंस कराया। तो ये बहुत बड़ा काम था। इसमें करीबन हज़ारों लोगों का इन्वॉल्वमेंट हुआ और हम फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की पुस्तकें, तकनीकी पुस्तकें हम 12 भारतीय भाषाओं में अभी तक ला पाए हैं। तो ये पुस्तकें लाना एक तकनीकी शिक्षा को मातृभाषा में प्रोवाइड कराना के लिए सबसे पहला कदम था। तो इसमें हमें सफलता मिली और मुझे खुशी है कि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की बुक्स जो हैं, किताबें हैं, ट्रांसलेट कराई हैं। ना ही ट्रांसलेट कराया है इनको, ये सारी की सारी किताबें हमने एक पोर्टल बनाया है AICTE में, ई कुंभ। ई कुंभ बुक्स जो पोर्टल है उस पर सारी की सारी किताबें बच्चा डाउनलोड करता है। सारी किताबें मुफ्त पीडीएफ वो डाउनलोड करेगा, वो उनको पढ़ सकता है और उसका लाभ उठा सकता है। तो ये एक बहुत बड़ा प्रयास अपने आप में मेरे ख्याल से अगर भारत में देखें तो किसी भी तकनीकी शिक्षा या और मैनेजमेंट एजुकेशन में इतना बड़ा प्रयास पहले कभी नहीं हुआ। इस प्रयास से हमने इन बुक्स को लाया है। तो मैं आपके प्रोग्राम के माध्यम से निवेदन भी करूंगा जो इसको देख रहे हैं कि वो हमारे ई कुंभ पोर्टल को विजिट करें। उसमें सारी भाषाओं की बुक्स फ्री हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके अलावा यूजीसी ने भी कुछ बुक्स को ट्रांसलेट किया करके, तो उनकी भी बुक्स हमने अपने इस पोर्टल पे डाली हैं, ई कुंभ पोर्टल पे, जिससे कि पढ़ने वालों को सारी किताबें मातृभाषा में एक ही जगह मिल जाए। तो ये एक बहुत बड़ा प्रयास AICTE का रहा है।
जी, ये सचमुच एक बहुत बड़ा कदम है और इसका फ़ायदा I am sure बहुत बड़े लेवल पे लोगों को मिलने वाला है, क्योंकि एक जो प्रश्न मेरे जहन में आ रहा था वो ये था कि जो शब्दावलियाँ हैं, अगर हम तकनीकी शिक्षा की बात करें या साइंसेस की बात करें तो शब्दावलियाँ जो हैं, जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं, वो अंग्रेज़ी में ही रहती हैं। तो क्या इन पुस्तकों के माध्यम से उन टर्मिनोलॉजीज़ को भी हम हिंदी में स्थानांतरित कर, कर पाए हैं या वैसे अंग्रेज़ी में ही रहेंगी वो?
इस विषय पे आने से पहले मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि ये जो किताबें ई कुंभ पोर्टल पे हैं, ये सारी की सारी किताबें देश नहीं बल्कि अन्य पचास देशों में भी ये डाउनलोड की जा रही है। तो आप इस पोर्टल का जो पॉपुलैरिटी है किस तरीके से है इससे, और मेरे ख्याल से चार लाख के अलावा इस पर डाउनलोड्स है। तो ये एक बहुत बड़ा अपने आप में प्रयास है। और जहाँ तक आपने तकनीकी शब्दों की शब्दावली की बात की, तो मैं आपको बताना चाहूँगा, हमने तकनीकी शब्द की अगर हम ओरिजिनल, अगर मैं हिंदी का लूँ, अगर ओरिजिनल वर्ड को हम यूज़ करते हैं तो वो वो भी हमने किया है, साथ साथ उसका इंग्लिश का वर्जन भी उसमें रखा है, क्योंकि हमें ये लेके चलना है कि जो हमारा बच्चा तकनीकी शिक्षा लेकर जाएगा वो देश में तो काम करेगा ही करेगा, लेकिन वो विदेश में भी जाएगा। तो उस चीज़ को लेते हुए, उस चीज़ को समझते हुए हमने टेक्निकल वर्ड्स को दोनों भाषाओं में, हिंदी में भी, अगर हिंदी की बुक है या तमिल में तो तमिल का शब्द, उसके साथ साथ हिंदी इंग्लिश का शब्द को ब्रैकेट में रखा है, जिससे कोई कंफ्यूजन किसी लेवल पे बच्चे को ना हो और उसको स्पष्टता उसको बनी रहे।
जी, ये सचमुच बहुत ही सराहनीय कदम है कि आप दोनों तरह की टर्मिनोलॉजी, चाहे हिंदी हो अंग्रेजी हो, उसको साथ रख के चल रहे हैं कि जिससे कि एक्सेप्टेंस भी और जो समझ है वो भी और बेहतर तरीके से एक छात्र को मिल सके।
नहीं, इसमें एक चीज़ और मैंने बताऊंगा आपको, हमने सारे कॉलेजेस से निवेदन किया है कि वो टीचर अगर क्लास में पढ़ा रहा है तो वो सब्जेक्ट को इंग्लिश में अगर पढ़ा रहा है तो इंग्लिश के साथ साथ हिंदी में या वहाँ की मातृभाषा में भी पढ़ाने का प्रयास करें। इससे क्या होगा कि जो बच्चे इंग्लिश में भी हैं, सपोज उन्होंने किसी वजह से इंग्लिश के सेक्शन में जिसमें पढ़ाया जाता है एडमिशन लिया है, लेकिन वो थोड़ा बहुत कंफर्टेबल नहीं है अगर इंग्लिश में, तो साथ साथ उसको दूसरी भाषा में भी, उसको मातृभाषा में भी उसको क्लियरिटी सब्जेक्ट की ला सके। तो इस तरीके का प्रयास भी हमने कॉलेजेस से रिक्वेस्ट की है कि कम्युनिकेशन बच्चों के साथ मातृभाषा में करें क्लास के दौरान। तो ये भी हमारा एक प्रयास रहा है और इन्हीं प्रयासों के चलते हमें उम्मीद है कि आने वाले टाइम में जो ये भारत सरकार का और AICTE का प्रयास है, ये छात्रों तक पहुंचेगा और इसका अधिक से अधिक तक छात्र लाभ उठाएंगे।
हमें भी पूर्ण विश्वास है कि जो आपका लक्ष्य है वो जल्द पूरा होगा और बहुत अच्छे परिणामों के साथ पूरा होगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से बात करने के लिए।
धन्यवाद।
देशी भाषाओं में शिक्षण यह सुनिश्चित करता है कि सभी प्रदेशों के छात्रों, विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों के छात्रों तक शिक्षा पहुँच सके और वो उसका लाभ उठा सकें। इससे स्कूल छोड़ने की दर में कमी आ सकती है और समान अवसरों को बढ़ावा मिलेगा। इसकी शुरुआत हो चुकी है और आशा है कि बहुत बड़ी संख्या में इसका लाभ छात्रों तक पहुंचेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।